जो हमारे हार्मोन्स हैं वो भी हमें हैप्पी रखने में मदद करते हैं। हमारी बॉडी में बहुत सारे ऐसे हार्मोन्स हैं जो जिनको हम happy hormones बोलते हैं। हमारे ऑक्सीटोसिन है, डोपामिन है, सेरोटोनिन है, ये सब हमारे हार्मोन्स हैं जो हमें हैप्पी रखते हैं। तो अगर हमारे हार्मोन्स इम्बैलेंस होंगे, हमारी डाइट ख़राब है, हमारी लाइफस्टाइल ख़राब है, रोंग है, तो वो हार्मोन्स ही रिलीज़ नहीं होंगे। तो अननोइंगली आपको पता भी नहीं चलेगा कि why I am sad, why I am feeling anxious, क्यों मुझे गुस्सा आ रहा है, क्यों मैं, क्यों मेरा बच्चा चिड़चिड़ा हो रहा है। क्योंकि आप आजकल देखोगे कि बच्चों में बहुत ज़्यादा गुस्सा है, तो वो हम समझ ही नहीं पाते कि ये सब चीज़ें क्यों हो रही हैं।
बिल्कुल।
और डायरेक्टली इन सब चीज़ों का रीज़न है वो एक ही है, आपका diet and lifestyle.
Diet मतलब ये इतना इम्पैक्ट डालता है व्यक्ति के जीवन पे।
Yes, hundred percent. आप, मैं I am working as a nutritional counsellor in schools, तो मैं देखती हूँ बच्चों में क्या कि उनके सुबह सुबह वो लोग बच्चों को चाय पराठा दे के भेज देते हैं।
बिल्कुल।
तो जैसे हमारी बॉडी की एक एनर्जी होती है, कैलोरीज होती है, just like just like that हमारी माइंड की भी एक एनर्जी होती है, उसका भी एक प्रॉपर न्यूट्रिशन होता है।
हम्म। हम्म।
तो अगर हम प्रॉपर डाइट अपने बच्चों को दे के नहीं भेजेंगे या हम नहीं लेंगे तो हमारा माइंड भी प्रॉपर वर्क नहीं कर सकता, हमारी जो सोचने की क्षमता है, हमारी जो क्लैरिटी ऑफ थॉट्स है वो भी नहीं होगी, हम डिसीजन अच्छे से नहीं ले पाएंगे, हमारे हार्मोन्स हमारा माइंड को जो सिक्रीट करने चाहिए वो नहीं करेगा, तो सभी कुछ डिस्टर्ब हो जाता है।
नहीं कर सकता।
और हम कभी भी इंटरनली जो गलत है उसके बारे में ना सोचकर हम एक्सटर्नली जितने भी फैक्टर हैं हम उनके बारे में सोचते हैं कि हमारा आ, हम डॉक्टर के पास जाएं, हम आ, जो है कोई ऐसा खाना खा लें या हम ऐसे कोई सप्लीमेंट ले लें जिससे कि हम ये सब चीज़ें ठीक हो जाएंगी।
उनके बारे में सोचने लगते हैं।
लेकिन ऐसा होता नहीं है। हमें we have to consciously see कि हमारी डाइट में, लाइफस्टाइल में क्या चीज़ें गलत हैं और किस तरीके से हम उन चीज़ों को बैलेंस कर सकते हैं, किस चीज़ किस तरीके से हम किसी प्रोफेशनल की राय लेके किस कॉम्बिनेशन में हमें खाना खाना चाहिए, किस टाइमिंग पे हमें क्या खाना चाहिए, कितनी मॉडरेशन में, कितनी क्वांटिटी में हमें खाना खाना चाहिए। तो बहुत सारे ऐसे फैक्टर हैं जिनको हमें ध्यान रखना चाहिए। और क्योंकि हमारे किसी भी करिकुलम में आप whether you are doctor, engineer, teacher, whatever you are, लेकिन कहीं भी हमारे किसी भी करिकुलम में न्यूट्रिशन का कोई भी चैप्टर हमारे पढ़ाई में, एजुकेशन में नहीं होता है।
नहीं होता है, बिल्कुल।
तो we never get to know कि किस तरह का हमारा खान पान हमें हो, आ, करना चाहिए या हमारी लाइफस्टाइल किस तरह की होनी चाहिए।